बहुत कम समय में, तो इसके लिए आप विडियो को पूरी देखे, मैं तुशी राजस्थानी तड़कावी तुशी। आपका स्वागत करती हूं तो चलिए बनाना शूरू करते हैं हम यह सर्चो का साग तो यह सबसे पहले तो चाहिए इस सर्चो तो यह देखेए यह मैंने पूरी सर्सों को साफ कर लेणा है और जो पत्तों के पास से जो कच्चे कच्चे धंठल होते हैं ये हम रखेंगे क्योंकि इन में खुच जादा मात्रा में फाइबर होता है इसलिए पूपा च्छोटा भी हम नहीं करेंगे तो ये देखिए पूरी सरसो मैंने काट लिया है और ये मैंने करीब धाइसो ग्राम बत्वा लिया है जिसे भी मैंने साफ कर लिया है ये देखिए इस तरह से पत्ते पत्ते मैंने तोड लिये थे और मैंने 500 ग्राम थी ये पालक लिया है जिसे भी मैंने साफ कर लिया तो ये तीनों चीजे हमने तैयार कर ली है साफ करके ये देखिए बद्वा, पालक और सरसो तो अब इन तीनों चीजों को हमें काटना है काटने का प्रोस्स दिखाने की जरूत नहीं है क्योंकि सब भी काट सकते है तो ये देखिए, तीनों चीजों को मैंने काट लिया है और अब इने मैं अच्छे से धो लूँ हरी सबजी हम जब भी बनाते हैं एक किलास बरके भी आप डाल सकते हैं और इसमें अम मैं ये फूरी सब्जी निकाल दूँगी और इसके अंदर इमें डाल दूँगी चार-पांच हरी मिर्ज तोड़कर या काटकर जैसे भी डालिए कोई फरक ने पड़ता तो दोस्तों यहां पर मैं आपसे एक बात बोलना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए है और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इसी तरह की आसान टेस्टी और हैल्दी रेसिपीज मैं आप चमच नमक एक जोथाई चमच हीं एक से डेड़ चमच लाल मिर्च लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के कोडिंग डालिए मेरे पास यह ज्यादा तीखी वाली लाल मिर्च नहीं है और इसे इस तरह से हम कर देंगे और इसके पाँद आप हम इसमें लगादेंगे डग्कन और डग्कन लगाने के राद हम इसमें करीब 8-10 सीटी लगाएंगे क्योंकि अहामें क्यां इस सब्जी को घोट ना है तो जितनी ज्यादा हम iis is calm by लेगाएंगे सब्जी उतनी ही सोफ्ट हो जाएगी और घोटने म में जादा टाइम नहीं लगेगा तो 8 से 10 सीटी मैंने इसमें लगा दी थी और ये देखिए सब्जी इस तरह की हो गई है अब हमें इसे घोटना है तो मैं आपको घोटने के तरीकी बताती हूं कि आप किस किस तरह से इसे घोट सकते हैं तो ये देखिए इस तरह से आप इसे अलग ही आता है और दूसरा तरीका ये है कि आप ये कोई भी दाई मत में लेजिए और इस तरह से इसे घोटिए और तीसरा तरीका ये है कि इसे थोड़ा ठड़ना करके मिक्सिजार में डाल के एक से दो बार चला ले लेकिन पिलकुँ चटनी के जैसा भी नहीं पीसे और अभी एक तरीका मैं आपको और बताऊंगी कि किस तरह से आप इस सरसों के साथ को गोट सकते हैं उससे पहले ये देखिए मैंने लिया है करीब आदा ग्लास पानी और उसमें मैंने डाल दिया 3-4 चमस मकी का अटा तो ये 3-4 चमस मकी का अटा पानी में खोलेंगे हम अगर म और इसके बाद इसे हम डालेंगे इस साग में तो इस साग में हमने इससे डाल दिया है और डालने के बाद हम कैस को जला देंगे और जला करके इस तरह से घोटते रहेंगे तो सब्जी थोड़ी देर में घुट जाएगी लेकिन अगर आप इस तरह से नहीं घोटना चाहते और अगर आपके पास में electric बीटर है आप इसको 2 से 3 बार इसमें चला दीजिए बहुत जादा नहीं चलाना है सिर्फ 2 से 3 बार क्योंकि हम Way इसे घोटना है इसका paste नहीं बनाना है तो सब्जी अच्छे से घोटने में आ जाएगी यह देखी इस तरह से तो आप इस तरह से भी सबजी को घूट सकते हैं लेकिन इसीज का ध्यान रखें कि आप गरम-गरम सबजी में बीटर को ना चलाएं सबजी थोड़ी ठंडी कर लें और उसके बाद चलाएं उसके बाद ये देखें मैंने अब गैस जला दी है और 5-7 मिनट के लिए मैं इसे अभी और पकाऊंगी तो ढखन को मैं इसके उपर ढख दूँगी और इस तरह से मैं इसे करीब 5-7 मिनट के लिए पका लोगे तो ये देखें कितना बढ़िया साग हमारा बन करके तयार हुआ है लेकिन अभी हमारा साग पुरी तरह तयार नहीं हुआ है अभी तो इसमें तड़का लगाना बाकी है तो देखें तड़के के लिए हम लें लेंगे देशी घी चाहें तो आप रिफाइंड में भी लगा सकते हैं लेकिन देसी घी से जब हम तड़का लगाते हैं तो सरसो के साग में बहुत बड़िया टेस्ट आता है तो ये करीब दो-तीन चमच मैंने इसमें देसी घी डाल लिया और उसमें डाल दी मैंने चार सुखियों लाल मेच इसके बाद हम इसमें डालेंगे 15-20 कलिया लेस्टन की एक इंच अद्रक का टुकड़ा जिसे भी मैंने बारिक-बारिक काट लिया था और इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे दो प्याज बारिक-बारिक कटे हुए और दो-तीन हरी मेर्ज सभी चीजों को हम हलका सा प्राउन कलर आने तक भून लेते हैं इसमें से जो ये मेर्च हैं ये मैं निकाल लेती हूँ जो की गार्निशिंग के काम आएंगी और ये देखिए हलका सब राहूल कलर सभी चीजों पर आ गया है और अब इसमें हम डाल देंगे सरसो का साग दोस्तों कैसी लगी आपको इस सरसो की साग की रेसिपी आप प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और फेमिली फ्रेंट्स में शेयर जरूर करें और इसी तरह की राजस्थानी रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पर मिलेंगी जैसे की खाटे का साग विदाउट ओयल की आलक चना डाल की सबजी राजस्थानी रेसिपी के साथ साथ आपको बहुत सी हेल्दी रेसिपी मेरे चैनल पर मिलेंगी आप उन्हें जरूर देखिए तयार है हमारा सरसो का साग सरू करने के लिए देखिए कितना पढ़िया बनाया है और इसे अब हम निकाल लेते हैं इस बावल में तो क्यूं दोस्तों लग रहे हैं बहुत यमी यह देखिए इसके उपर हम लगा देते हैं यह जो लाल मेर्चमे निकाली थी और साथ में इस पे डाल देते हैं थूड़ा सा बटर का टुकड़ा और जिसे हम सर्व करेंगे मकी की रोटी और खुड के साथ तो आप भी जरूर बनाईए मिलते हैं इतना ही रेसिपी के साथ तब तक लिए अच्छा खाये स्वस्त रहिए देंक्यू